दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं adsense approval के ऊपर। देखो यार, काफ़ी सारे जो बिगनर ब्लॉगर्स हैं ना, वो adsense approval को लेकर के काफ़ी ज़्यादा परेशान है भाई। उनकी वेबसाइट्स पे भाई एडसेंस का अप्रूवल मिल ही नहीं पा रहा है, बार बार रिजेक्शन आ रहा है, बार बार रिजेक्शन आ रहा है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, किस वजह से आपको adsense approval नहीं मिल पा रहा है और कैसे आपको फास्टली एडसेंस का अप्रूवल लेना है, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार Subscribe करो, सपोर्ट करो और साथ में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करना भूलना मत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सो लेट्स बिगिन। तो देखो यार, सबसे जो बड़ा रीज़न है ना भाई आपको एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलने का, वो है गाइस आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। देखो इसके पीछे मैंने टाइम को क्यों इंक्लूड किया, मैं थोड़ा सा इसके पीछे का रीज़न आपको देता हूँ। देखो यार, एडसेंस ना फ्रेश डोमेन को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देता है भाई, ठीक है। एडसेंस खुद चाहता है कि नए से नया क्रिएटर यार हमसे जल्द से जल्द जुड़े और रेवेन्यू जनरेट करे, जिससे उनका भी फ़ायदा हो और हमारा भी फ़ायदा हो। लेकिन आप कर बैठते हो टाइम वेस्ट। कैसे? देखो यार, काफ़ी लोग ना अपनी वेबसाइट्स के कस्टमाइजेशन में ही भाई छः से एक साल लगा देते हैं। मतलब कि बस वो चाहते हैं दूसरों की वेबसाइट्स देख करके कि हमारी भी वेबसाइट भाई कुछ ऐसे ही दिखनी चाहिए, हमारी वेबसाइट्स का लेआउट ब्यूटीफुल होना चाहिए, ऐश्वर्या राय की तरह हमारी वेबसाइट दिखनी चाहिए, नीट एंड क्लीन सुंदर से हमारी वेबसाइट लगनी चाहिए। जबकि भाई एडसेंस का ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट है ही नहीं यार, ठीक है। तो आप क्यों बेवजह यार उस चीज़ के पीछे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। दूसरी तरफ यार लोग हाई क्वालिटी आर्टिकल के पीछे ओवर थिंकिंग करना शुरू कर देते हैं। लोगों को लगता है कि भाई हम हाई क्वालिटी आर्टिकल नहीं लिख पा रहे, इसलिए हमें एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल पा रहा है, और वो इंस्टीट्यूशन, ट्यूशंस, सेंटर्स वगैरह जाना स्टार्ट कर देते हैं। हाई जो पेइंग कोर्सेज होता है वो परचेज करना शुरू हो जाते हैं भाई, हाई क्वालिटी आर्टिकल लिखना सीखना स्टार्ट कर देते हैं। जबकि भाई ये सब चीज़ें ना यार adsense approval के लिए उतना ज़्यादा स्टार्टिंग स्टेज में मैटर करता ही नहीं है भाई। अगर ऐसा कुछ होता ना भाई, एडसेंस भाई ऐसा स्ट्रॉन्ग क्राइटेरिया रखता कि अच्छे अच्छे की फट जाती है adsense approval लेने में। तो अगर आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाओगे ना, एडसेंस ने ऐसा कहीं भी नहीं लिखा भाई कि आपको आपकी वेबसाइट से भाई ऐसा मतलब कि मिलियंस में ट्रैफिक होना चाहिए, आपकी वेबसाइट्स का लुक अच्छा होना चाहिए, आपकी वेबसाइट्स पे हाई क्वालिटी आर्टिकल्स होने चाहिए। भाई ये सब कुछ मैटर करता ही नहीं। मैटर करता है तो बस कि आपको अपनी वेबसाइट्स को जल्द से जल्द एडसेंस से अप्रूव करवा लेना चाहिए, समझ रहे हो। तो टाइम बहुत ज़्यादा मैटर करता है भाई एडसेंस के अप्रूवल लेने में। अब आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे कि भाई काफ़ी तो क्रिएटर्स कहते हैं कि छः से एक साल आपको वेबसाइट्स पे काम करना चाहिए, उसके बाद adsense approval के लिए भेजना चाहिए। तो अगर आप ये चीज़ करोगे तो आपसे बड़ा पागल कोई नहीं है यार। हम adsense approval क्यों चाहते हैं? अर्निंग के लिए। उससे पहले भाई हमें इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ता है इस फील्ड में, ठीक है। आप होस्टिंग वगैरह बाय करते हो, पाँच से छः हज़ार रुपये आप स्टार्टिंग में लगाते हो, उसके बाद भाई आप छः महीने एक साल इंतज़ार करोगे, उसके बाद जाकर के आप अपनी वेबसाइट्स को अप्रूवल के लिए भेजोगे, और उसकी क्या गारंटी है कि एडसेंस आपके वेबसाइट्स को अप्रूव कर देगा उस वक्त।
फिर आपके, आपका जो एक साल है भाई वो वेस्ट हो जाएगा ना पूरी तरह से। और जो आपने पाँच हज़ार रुपये लगाए, छः हज़ार रुपये लगाए, वो तो जाएंगे ही जाएंगे, क्योंकि उसके बाद तो आपके अंदर भाई मोटिवेशन आएगा ही नहीं। क्योंकि यार देखो आपका जो मकसद था वो था कि एडसेंस का अप्रूवल लेना, और वो चाहे आप अभी ले लो या एक साल बाद लो, बात एक ही है, ठीक है। तो अगर आप एक साल बाद इंतज़ार करोगे और एडसेंस का अप्रूवल आपका नहीं मिलेगा उस समय, तो आप तो भाई भारी डीमोटिवेशन में चले जाओगे और क्या पता ब्लॉगिंग वगैरह आप छोड़ बैठोगे। इसलिए मेरा कहना है कि टाइम का यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रोल है। आपको जितनी जल्दी हो सके उतना जल्दी अपने वेबसाइट्स को एडसेंस से अप्रूव करवा लेना है, ताकि भाई adsense approval का झंझट ख़त्म हो जाए। उसके बाद जो आगे का काम है भाई वो मैटर करता है। क्योंकि देखो एडसेंस ना, adsense approval एक छोटी सी चीज़ है यार, ठीक है। आपको, आपको क्या लगता है कि आप एडसेंस का अप्रूवल ले लोगे तो अगले दिन से आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी? बिल्कुल नहीं। जब तक आप अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं लेके आओगे ना, तब तक भाई एडसेंस से आप एक पैसा नहीं कमा पाओगे। और सबसे जो बड़ा चैलेंजिंग फैक्टर होता है गाइस, वो अपनी वेबसाइट्स पर ट्रैफिक लाना ही होता है, ठीक है। ये आपको जब एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा ना, उसके बाद आपको मालूम चलेगा, जब आपकी अर्निंग नहीं होगी ना, तब आपको मालूम चलेगा कि जो मैं आप ही आपके साथ बातें शेयर कर रहा हूँ वो कितनी सच्चाई वाली बातें हैं। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे आपको यार अपना टाइम बचाना है और जल्द से जल्द कोशिश करना है कि आपको एडसेंस का अप्रूवल मिल जाए। तो ये अपनी वेबसाइट कस्टमाइजेशन में ध्यान देना बंद कर दो, और ये जो हाई क्वालिटी आर्टिकल लिखने का जो कीड़ा है भाई, या आप लोगों के मुंह से वगैरह से सुन रहे हो, तो ये सारी चीज़ें आप बंद कर दो। क्योंकि देखो यार हर कोई भाई स्टार्टिंग में बिगिनर होता है, किसी को भी नॉलेज नहीं उतनी अच्छे से परफेक्टली होती है, और ये चीज़ को गूगल अच्छे से समझता है, इसलिए कोई गूगल का क्राइटेरिया वगैरह नहीं इतना हाई फाई। मतलब कि देखो यार ख़राब से ख़राब वेबसाइट पे भी एडसेंस का अप्रूवल फटाक से मिल जाता है। मैं अभी आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे मैंने एक यूआरएल आप सभी के साथ शेयर किया है, पागल वर्ल्ड डॉट इन, जिसके अंदर ना पूरा का पूरा कॉपीराइट मटेरियल पड़ा हुआ है। उसके बावजूद भी भाई एडसेंस ने इस वेबसाइट को दो बार अप्रूव किया है। प्रूफ देखना है, मैं आपको प्रूफ भी दिखा देता हूँ। ये देखो भाई, good news, your site Pagal world dot in is now ready to show AdSense ads. तो ये जो वेबसाइट है भाई वो अभी भी लाइव है, आप चाहो तो चेक करके देख सकते हो वहाँ पे किस तरह का कंटेंट वगैरह डाला हुआ है, ठीक है। वहाँ पे मैंने जिस तरह के कंटेंट डाला है ना, वो एडसेंस के क्राइटेरिया को बिल्कुल भी मैच नहीं करता। उसके बावजूद भी भाई एडसेंस अप्रूव कर रहा है वेबसाइट्स को, क्योंकि जो एडसेंस है वो नई वेबसाइट्स को बहुत ही ज़्यादा प्रेफरेंस देता है। और इस वेबसाइट पे मैंने दस दिनों के अंदर मैंने अप्रूवल लिया था, समझ रहे हो आप। तो यार एडसेंस का मैं कहने का मतलब यही है यार कि कोई भी ऐसा हार्ड कोर क्राइटेरिया नहीं है भाई एडसेंस का कि आपको एडसेंस का अप्रूवल लेने में प्रॉब्लम आए। तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए बस वो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ यार, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास वेबसाइट्स होने चाहिए, ठीक है। तो वेबसाइट्स के लिए यार आप होस्टिंगर का यूज़ कर सकते हो, इसका बेस्ट बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप प्रीमियम प्लान को लेकर के आप अपना जो वेबसाइट है वो स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे डोमेन आपको फ्री में मिल जाएगा। काफ़ी लोग कहेंगे कि भाई आप प्रमोट कर रहे हो, तो भाई यहाँ से आप मत लेना, किसी और की होस्टिंग आप ले लेना यार, ठीक है।
तो पहला तो ये आपके पास वेबसाइट होना चाहिए, तो आप वेबसाइट क्रिएट कर लेना। उसके बाद देखो यार आपको एक सिंपल सा थीम अपनी वेबसाइट पे इंस्टॉल कर लेना है जनरेट प्रेस का, ठीक है। जो फ्री थीम आता है उसे आप इंस्टॉल कर लो। और जिस तरह से यार आपको आर्टिकल बनाना आता है भाई, देखो जो भी नॉलेज है ना आपके अंदर, चाहे आप अपनी वेबसाइट को हिंदी में स्टार्ट करना चाहते हो या इंग्लिश में स्टार्ट करना चाहते हो, और जिस भी मतलब कि फील्ड में आपकी एक्सपर्टीज़ है, जिसमें निच में आपकी मतलब कि नॉलेज है आपके अंदर, एक्सपर्टीज़ नहीं कहूँगा, नॉलेज है जिस भी फील्ड का, उससे रिलेटेड यार आप जैसे अपने दोस्तों के साथ बातें करते हो उस तरह से आप कॉन्टेंट बनाना शुरू हो जाओ अपनी वेबसाइट पर, ठीक है। बस आपको इतना सा काम करना है और ये काम ना आपको कंसिस्टेंस के साथ पंद्रह दिन तक करना भाई, ठीक है। फिफ्टीन डेज तक आपको हर दिन एक आर्टिकल पोस्ट करना है किसी ना किसी टॉपिक के ऊपर। और आपको एडसेंस अप्लाई करने से पहले आपको इन चीज़ों का भी ध्यान रखना। सबसे पहला कि आपको यार आपके वेबसाइट पे जो फेव आइकन है, ये जो आप टॉप पे देख रहे हो ना, जैसे वेबसाइट्स पे ये जो लोगो बना हुआ आ रहा है, हर एक वेबसाइट का देखो अलग अलग फेव आइकन है। तो इस तरह से आपको भी अपनी वेबसाइट का एक पर्टिकुलर लोगो डिज़ाइन करना है, तो उसे आप एज आ फेव आइकन भी रख सकते हो, ठीक है। तो आपने अपनी वेबसाइट का फेव आइकन रख लेना है, अपनी वेबसाइट का एक अच्छा सा नाम डाल देना है, और जो इंपॉर्टेंट पेजेस होता है भाई उसे भी क्रिएट कर लेना है, जैसे about us, contact us, privacy policy, ठीक है, और डिस्क्लेमर, ये क्रिएट कर लेना है। अगर आप ये पेजेस नहीं भी क्रिएट करोगे तो कभी कभार यार रेयर केसेस में भाई एडसेंस अप्रूव कर देता है वेबसाइट्स को। मेरे साथ ऐसा हुआ है, बिना पेजेस का भी अप्रूव हुआ है, लेकिन मैं आपको कह रहा हूँ कि भाई आप पेजेस बना लेना तो ज़्यादा चांसेस होता है, ठीक है। क्योंकि नहीं अगर आप पेजेस बनाओगे ना तो जो लो वैल्यू कंटेंट का इशू आता है ना, ज़्यादातर वो इंपॉर्टेंट पेजेस के कारण भी देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो इस चीज़ का भी आप खास ध्यान रखना। बस आपको इतना ही चीज़ करना है, बाकी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी कोई लंबा लिफाफा कोई यहाँ पे चीज़ मैटर ही नहीं करता यार, ठीक है। और एडसेंस का जैसा कि मैंने आपको बताया कोई ऐसा वैसा रिक्वायरमेंट नहीं है, बड़े आराम से मिल जाता है। तो जो चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर किया, बस इन सब चीज़ों को आप फॉलो करना, ठीक है। बस आप अपनी वेबसाइट्स को क्रिएट करो, वर्डप्रेस इंस्टॉल करो, जनरेट प्रेस का थीम डालो, फेव आइकन डाल दो, अपनी वेबसाइट्स का नाम रख लो अच्छा सा, ठीक है। और आपको मेन्यूज़ क्रिएट कर लेना है जिस भी नीचे पे आप काम करते हो, प्लस आपको यार अपना जो इंपॉर्टेंट पेजेस है वो बना लेना है, और आफ्टर फिफ्टीन डेज़ के बाद आपने adsense approval के लिए भेज देना है। बस इतना काम करना है और आपको फटाक से देखना है एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। और बाय चांस समझ लो रेयर केसेस में अगर आपको एक बार एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिले, रिजेक्ट हो जाए, उसके बाद आपने दोबारा यार दो दिन बाद फिर से अप्लाई करना है, ठीक है। कभी कभार यार देखो जो एडसेंस का जो एडसेंस खुद भाई वहाँ पे बैठा नहीं होता, वो रोबोटिक सिस्टम है, रोबोटिक सिस्टम है, ठीक है। ऑटोमेशन पे सारा एडसेंस चलता है भाई, ठीक है। तो कभी कभार बोट यार आपकी वेबसाइट को डिटेक्ट नहीं कर पाता है तो डिसअप्रूव वगैरह भी कर देता है। तो उस केस में अगर आप वापस से अप्लाई करोगे तो आपको इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाएगा। तो बस आपको इतना सा काम करना है और यहाँ पे परेशान होने वाली बात है ही नहीं। अगर आपको देखो इन केस अगर आपको एडसेंस का अप्रूवल नहीं भी मिल पाता ना आप, आपकी अपनी वेबसाइट पे, तो भाई एडसेंस इकलौता मोनेटाइजेशन का जरिया नहीं है। बहुत सारे प्लेटफॉर्म है भाई आज के समय में जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट्स को मोनेटाइज करके अर्निंग कर सकते हो। बस आपको अपनी वेबसाइट्स पे भाई ट्रैफिक लेकर के आना है। अगर आपको फोकस करना है ना तो भाई बस आप ट्रैफिक पे करो, ठीक है।
बाकी ट्रैफिक के ही पीछे हर एक जो मोनेटाइजेशन प्लेटफॉर्म है वो भागता है। अगर आपकी वेबसाइट पे स्टार्टिंग में ही अगर आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगा ना, तो एडसेंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। चाहे आप पेजेस बनाओ, चाहे आप फेव आइकन डालो, चाहे अपनी वेबसाइट को कस्टमाइज़ करो या ना करो, आपको एडसेंस अप्रूव कर देगा, क्योंकि उसे पता है यार कि इस वेबसाइट से हमारा भी फ़ायदा होने वाला है, तो फिर एडसेंस आपकी वेबसाइट को क्यों नहीं अप्रूव करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है भाई, ठीक है। तो वो फालतू की ऐसी कोई भी आपको ओवर थिंकिंग नहीं करना है कि ये करना होगा वो करना होगा फलाना ढिमका, भाई कुछ भी नहीं करना है। एडसेंस ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे कुछ भी ऐसा हार्डकोर रिक्वायरमेंट नहीं है भाई, ठीक है। बाकी अगर आप अदर प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ने की कोशिश करोगे ना, जैसे ईजोइक हो गया, एडेक्स वगैरह, तो वहाँ पे रिक्वायरमेंट भाई इतनी लंबी चौड़ी होती है कि आपको अप्रूवल लेना मुश्किल हो जाएगा, समझ रहे हो ना। तो इससे आसान प्लेटफॉर्म कोई नहीं है। तो यहाँ पे अप्रूवल आपको बड़े आसानी से मिल जाएगा। जो स्टेप्स मैंने बताया बस इन्हें आपको फॉलो करना है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.